दोस्तों नमस्कार। उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले शिवसेना ये साफ कर चुकी है कि वो किसी भी दल के साथ में गठबंधन नहीं करेगी। पहले कहा जा रहा था कि शिवसेना का समाजवादी पार्टी यानी कि अखिलेश यादव के साथ में गठबंधन हो सकता है, लेकिन पार्टी ने समाजवादी पार्टी के साथ वैचारिक मतभेद बताए और इससे इनकार किया। वैसे असल मुद्दा यह है कि अखिलेश ने जो है सीधे तौर पर मना कर दिया। अब शिवसेना नेता Sanjay Raut की तरफ से दोस्तों अखिलेश यादव को कुछ नसीहतें दी गई हैं। साथ ही कहा गया है कि लोगों को अखिलेश यादव से काफी अपेक्षाएं हैं। शिवसेना नेता Sanjay Raut ने कहा कि अखिलेश यादव को पूरा ध्यान चुनाव पर लगाना चाहिए। अखिलेश यादव को भी सबको साथ लेकर ये लड़ाई लड़नी होगी। अहंकार सबको डुबाता है। लोग बहुत बड़ी अपेक्षा के साथ अखिलेश को देख रहे हैं। राउत ने आगे कहा कि उत्तर प्रदेश की टक्कर और चक्कर राजनीति में बहुत महत्वपूर्ण है। योगी जी गोरखपुर से लड़ें या फिर अयोध्या से लड़ें, ये उनका अधिकार है। लेकिन देश में जो अराजकता है, गंगा में लाशों को बहते देखा गया, ये दरअसल कोरोना के टाइम की बात कर रहे हैं Sanjay Raut. इससे जिंदा लोग तो उन्हें वोट बिल्कुल भी नहीं देंगे। उन्होंने गोवा का जिक्र करते हुए कहा कि गोवा में BJP को मनोहर ने बढ़ाया है, लेकिन उनकी मौत के बाद में उनके परिवार के साथ में दुर्व्यवहार हुआ, उनके बेटे को अपमानित किया गया, उत्पल की पणजी से टिकट देना होगा, टिकट नहीं दिया, और अगर वो निर्दलीय लड़ते हैं तो सभी पार्टियों को उनका समर्थन करना चाहिए। जो दोस्तों Sanjay Raut ने दो बड़े स्टेटमेंट दिए हैं, पहला कि अखिलेश यादव के साथ में उनके वैचारिक मतभेद थे, लिहाजा उन्होंने उनके साथ में गठबंधन नहीं किया, और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि योगी सरकार में लोगों ने गंगा में दरअसल लाशों को बहते हुए देखा, इसलिए उन्हें सिर्फ मुर्दा ही वोट दे सकते हैं, जो लोग भी जिंदा हैं वो वोट नहीं देंगे। तो पहले हम बात इस स्टेटमेंट की कर लेते हैं जिसमें Sanjay Raut ने यह कहा कि योगी को तो सिर्फ मुर्दा वोट देंगे। जैसे ही Sanjay Raut की तरफ से ये जो है स्टेटमेंट दिया गया, तो इस मुर्दा राजनीति पर दरअसल भारतीय जनता पार्टी ने Sanjay Raut को खरी खोटी सुनाई है। भाजपा नेताओं का कहना है कि Sanjay Raut वो भूल गए कि जो दरअसल सोशल मीडिया पर वो तमाम तस्वीरें तैर रही थी जिसमें ये दावा किया जा रहा था कि उत्तर प्रदेश के गंगा में तो लाशों का दरअसल अंबार लगा हुआ है कोरोना के टाइम पर जब दूसरी लहर जो है चल रही थी, लेकिन Sanjay Raut ये भूल गए कि जो उन तस्वीरों को दरअसल सोशल मीडिया पर तैरा रहे थे वो उनमें तमाम ऐसे पत्रकार थे जो फर्जी तस्वीरें, कहीं और की तस्वीरें, उत्तर प्रदेश की तस्वीरें बता करके सोशल मीडिया पर जो है प्रोपेगेंडा सेट करने की कोशिश कर रहे थे, योगी के खिलाफ में नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहे थे। तो उसे लेकर के Sanjay Raut ने एक बार भी नहीं किया। जितनी भी दोस्तों तमाम फैक्ट चेकिंग वेबसाइट्स हैं उनका सिर्फ और सिर्फ काम यह है कि मोदी सरकार के खिलाफ में किसी भी तरीके से प्रोपेगेंडा स्प्रेड किया जाए। लेकिन जब वो उन फेक तस्वीरों को दरअसल सोशल मीडिया पर धड़ल्ले से शेयर किया जा रहा था, ये बताकर कि गंगा में जो है योगी सरकार में, योगी के राज्य में दरअसल गंगा में मुर्दे तैर रहे हैं कोविड की वजह से, उन तस्वीरों का एक का भी फैक्ट चेक नहीं किया। तो ये सीधे तौर पर दिखाता है कि किस तरीके से लेफ्ट मीडिया और पिद्दी पत्रकारों का सिर्फ और सिर्फ यही काम है कि मोदी सरकार को और उत्तर प्रदेश की योगी सरकार, कुल मिलाकर के जहां पर भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार होगी, उन्हें बदनाम करना। Sanjay Raut का दोस्तों दूसरा स्टेटमेंट बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि Sanjay Raut ने कहा कि अब वो उत्तर प्रदेश में अकेले ही विधानसभा चुनाव लड़ेंगे और तकरीबन 50 से 100 सीटों पर अपने कैंडिडेट उतारेगी शिवसेना। और जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि अखिलेश यादव के साथ में उनका गठबंधन क्यों नहीं हुआ, तो उन्होंने कहा कि वैचारिक मतभेद थे, इसलिए वो समाजवादी पार्टी के साथ में नहीं गए। तुरंत Sanjay Raut ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि अखिलेश यादव को सबको एक साथ में लेकर चलना चाहिए, अहंकार सबको डुबाकर डुबा देता है दरअसल। तो फिर ये किस चीज की टीज निकलकर सामने आ रही है जो ये इस तरीके का स्टेटमेंट दिया कि अखिलेश यादव सबको साथ लेकर जाना चाहिए, यानी कि मतभेद की, वैचारिक मतभेदों का हवाला देकर उन्होंने कहा है कि वो समाजवादी के साथ में गठबंधन नहीं करेंगे। लेकिन असल बात यह है कि अखिलेश यादव ने शिवसेना को भाव ही नहीं दिया, क्योंकि उत्तर प्रदेश में शिवसेना का वर्चस्व नहीं और जाहिर तौर पर कोई भी विपक्षी दल या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपने जो है चुनावी नुकसान के लिए, चुनावी नफा नुकसान के लिए वो क्यों ऐसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ में टाइप करेगी जिसका जो है बिल्कुल भी आ, कोई भी वहां पर दरअसल अस्तित्व नहीं है। Sanjay Raut वैचारिक मतभेदों की वजह से समाजवादी पार्टी से गठबंधन नहीं करते हैं, लेकिन उन्हीं के एक जो है गठबंधन की पार्टी जो कि Sharad Pawar की पार्टी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी, जो कि उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव के साथ में गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है, उनके साथ में उन्होंने अलायंस किया हुआ है, तो क्या वहां पर उनके वैचारिक मतभेद नहीं दिखाई दे रहे हैं? क्या Sharad Pawar ने अगर अखिलेश यादव के साथ में टाइप कर लिया तो क्या शिवसेना महाराष्ट्र में अपने वैचारिक मतभेदों की वजह से उनसे जो है अलायंस तोड़ेंगे? नहीं तोड़ेंगे। तो सीधे तौर पर यह है कि अपने देश में जो एक कहावत मशहूर है कि अंगूर जब नहीं मिलते हैं तो लोग उन्हें खट्टे ही बोलते हैं, तो वही Sanjay Raut का होता हुआ दिखाई दिया। अखिलेश यादव ने उनको सीधे तौर पर मना कर दिया था, लिहाजा वैचारिक मतभेदों का हवाला देकर उन्होंने कहा कि वो समाजवादी के साथ में नहीं जाएंगे। और इधर योगी सरकार पर जो दरअसल उन्होंने गंगा में जो मुर्दे दरअसल बह रहे थे, मुर्दा पॉलिटिक्स करने की कोशिश की है, और जो Sanjay Raut ने स्टेटमेंट दिया है कि Yogi Adityanath सरकार को कोई भी जिंदा वोटर जो है वोट नहीं देगा, उन्हें तो सिर्फ मुर्दे वोट देंगे, इस पर भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें जमकर फटकारा है। बहरहाल जो कंट्रोवर्सी लगातार क्रिएट करते रहते हैं Sanjay Raut, और जो एक बार फिर से योगी सरकार को लेकर कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दिया है, इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।